CCA की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
अब चुनाव में बदलाव चाहते हैं।
किसानों की आय तो अपनी जगह पर ही है। दूना हुआ है तो सिर्फ सिलेंडर दूना हुआ है, सिर्फ दूना हुआ है तो सिर्फ पेट्रोल दूना हुआ है। शुद्ध लोग बताइए, दलहन की खेती करना बंद कर दिए। गन्ना हमारे यहाँ होता था, गन्ना खेती बंद है। तो राम मंदिर का प्रभाव है, न अनुप्रिया पटेल का प्रभाव है।
हम्म
अब बराबर भाजपा को वोट दे चलावत रहे जवन बा।
हम्म तो इस बार भी उधर ही जाएंगे, कुछ और करेंगे?
हाँ। अब देखा जाएगा सर।
सालों में कोई रोजगार नहीं मिला किसी को। सभी युवा पीढ़ी बेरोजगार हो गए हैं, टहल रहे हैं, घूम रहे हैं, किसानी भी नहीं कर सकते। भाजपा पे हम लोग दिए थे पिछली बार बहुत विश्वास और भरोसे के साथ कि विकास होगा, विकास होगा।
दिए थे,
विकास के नाम पर उन्होंने कुछ नहीं किया, कुछ नहीं किया।
नहीं किया। इस बार क्या सोच रहे हैं अखिलेश जी वोट के लिए?
सरकार बदलाव होगी और क्या, इस बार हम लोग सब सोच रहे हैं कि बदलाव होगा और करेंगे भी बदलाव।
अच्छा।
वो कोई काम नहीं किए, कोई रोज़गार नहीं मिला, हम लोगों को वेतन नहीं मिलता टाइम से।
हम्म हम्म वे राम मंदिर जो अयोध्या में बन गया उससे रोजगार नहीं मिल रहा।
अरे वहाँ रोज़गार कहाँ मिले? वो मंदिर है सिर्फ जाओ पूजा करने और क्या वहाँ क्या होगा।
चुनाव में तो परिवर्तन चाहते हैं।
परिवर्तन चाहते हैं। CCA में आपका स्वागत है। अब अपने चुनावी सफ़र में अब हम आ गए हैं पूर्वांचल में, पूर्वांचल की इलाहाबाद लोकसभा सीट पे। इस चुनावी सफ़र में एक ये भी हमको बहुत मज़ा आता है कि भारत की जो विभिन्नताएं हैं, भारत की अलग-अलग बोलियां हैं, युपी, युपी राज्य के अंदर ही इतनी अलग-अलग बोलियां हैं, इतने अलग-अलग लोगों की संस्कृतियां हैं, वो सब देखने को मिलती है। और ये जो खूबसूरत विभिन्नता जिससे भारत देश सही में जिसके लिए मशहूर है, वो हम इतनी करीबी से देख पाते हैं। फ़िलहाल जो हम इलाहाबाद की लोकसभा सीट पर है, हाँ, यहाँ पर फ़िलहाल भाजपा से रीता बहुगुणा जी यहाँ पर अभी, अ, सांसद हैं, लेकिन इस बार के जो उम्मीदवार हैं वो भाजपा से नीरज त्रिपाठी जी हैं, कांग्रेस से उज्जवल रमन सिंह जी हैं और बसपा से रमेश पटेल जी। हम अभी चनैनी गांव में हैं, अ, इलाहाबाद सीट में चनैनी गांव। यहाँ पर हमारे साथ मुख्य रूप से पटेल समाज के लोग हैं। यहाँ मैं ये आपकी सूचना देनी आपको ज़रूरी है कि यहाँ पटेल समाज के इस सीट पर कम से कम ढाई लाख वोट है, तो बहुत प्रभाव रखते हैं पटेल समाज के वोट। अ, पिछली बार लोकसभा चुनाव में पटेल समाज के काफ़ी वोट काफ़ी हद तक भाजपा में गए थे। क्या यही चीज़ फिर से होने वाली है या कुछ बदलाव होगा इस बार? आइए गठबंधन की तरफ से नमस्कार जी, आपसे शुरू करें। जी साहब, आपका नाम?
चंद्रबली सिंह।
चंदबली जी, सबसे पहले आप, अ, CCA में आपका बहुत बहुत स्वागत और आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ बात करने के लिए। ये बताएं कि, अ, चुनाव आ रहा है, भाजपा के दस साल रहे हैं, अ, यहाँ पर ज़्यादातर लोग, आप लोग खेती ही ज़्यादातर यहाँ लोग करते हैं, खेती ही करते हैं।
खेती किसानी।
किसानों के लिए कैसे रहे हैं दस साल?
दस साल तो
थोड़ा ज़ोर से बोलिए।
दस साल ठीक ठाक से नहीं बीता।
हम्म।
खेती वगैरह जो है सब जानवर सांडा खा लेते हैं।
आवारा पशु की बहुत दिक्कत रही।
आवारा पशु।
हम्म। और देखिए पूर्वांचल तक आ गए हैं, ये दिक्कत पूरे uttar pradesh में है, ये वाली दिक्कत।
और
जी
हाँ हम हम लोग सब खेती किसानी पर निर्भर हैं।
तो ये बताइए, ये जो प्रधानमंत्री स-, आ, आ, किसान सम्मान निधि जो होती है महीने की पाँच सौ रुपये, वो मिलती है आपको?
नहीं, वो हमको कुछ नहीं, कोई योजना नहीं मिलती।
नहीं मिल रही?
नहीं।
ले, प्रधानमंत्री जी कह रहे हैं मैंने हर किसान के खाते में डाल दी, कुछ नहीं मिला।
नहीं, कोई कोई कुछ नहीं। हाँ, जीरो पे खुला था वैसे ही पड़ा है।
कितना नुकसान कर देते हैं यहाँ पर आवारा पशु?
अरे पचास परसेंट तो खा जाते हैं।
कर जाते हैं। चलिए ये बताइए, आपका गांव जो है और आप अपना भी निजी मत बताइए, क्या सोच रहे हैं इस चुनाव में, क्या सोच रहे हैं?
अब चुनाव में बदलाव चाहते हैं।
बदलाव चाह रहे हैं।
हाँ, जो किसानों के लिए काम करे।
हम्म। तो आपके हिसाब से, क्योंकि बदलाव की अगर आप बात कर रहे हैं तो यहाँ तो भाजपा के सांसद हैं, की सांसद, और अभी लेकिन दूसरी तरफ, अ, कांग्रेस से भी हैं और बसपा से भी हैं, आप किधर जाने की सोच रहे हैं?
बदलाव चाहते हैं, बसपा को तो नहीं देंगे जो है।
अच्छा, लेकिन आ, ये बताइए, बसपा से भी पटेल समाज के ही कैंडिडेट हैं और ये आ, भाजपा ने तो भाजपा के साथ आज अनुप्रिया पटेल जी भी हैं, तो आप उस चीज़ से बिल्कुल प्रभावित नहीं हैं इस बार?
नहीं, उनसे उनसे नहीं है, उनके पिताजी से थे प्रभावित, उनसे नहीं है।
उनसे नहीं है। दल सोनेलाल साहब जी ने जब खड़ी करी थी उसका एक बहुत बड़ा यहाँ पर प्रभाव था। पटेल समाज को कहीं ना कहीं राजनीतिक रूप से एक प्रतिनिधित्व जो मिला, एक आवाज़ मिली थी तब अपना दल के नाम पर, अपना दल पार्टी की वजह से। जी साहब, आपका क्या नाम हुआ?
मनोज कुमार सिंह।
आप क्या करते हैं साहब?
मैं भी किसानी करता हूँ।
आप किसानी करते हैं? बताइए, खुला आवारा पशु कितना परेशान किए?
हमारे फिफ्टी परसेंट नुकसान कर रहे हैं।
अच्छा, इतना ज़्यादा? अच्छा, एक चीज़ बताइए, मोदी जी बोले थे कि हम आ, स्वामीनाथन आ, कमेटी जो बनी थी उसकी सुझावों के अनुसार हम लोग, क्योंकि उसके सुझावों में भी था कि मंडियां बहुत ज़्यादा खुलेंगी, अभी मंडियां कम हैं। आपके इलाके में कुछ मंडियां वगैरह खुली हैं?
हमारे यहाँ तो आस पास में नहीं है, लेकिन यहाँ रामपुर में है।
है।
हाँ।
तो कितना आसान है, कुछ सुधार आया है मंडियों में? क्योंकि मोदी जी तो कहे थे कि भाई दुगनी कर देंगे हम किसानों की आय, कुछ हुई है?
अब हम लोग वो छोटे काश्तकार हैं भैया, हम लोग ज़्यादातर लिमिट में रहते हैं।
हम्म।
हाँ।
चलिए ये बताइए फिर चुनाव में क्या सोच रहे हैं?
अब चुनाव में तो वही सोच रहे हैं जो भी हो जाए देखो।
सोचे नहीं है अभी या बताना नहीं चाह रहे?
हाँ, अभी कुछ नहीं, जैसा नहीं जैसा माहौल बनेगा वैसे हिसाब से ढल जाएगा।
ले नहीं, अपना मत कोई नहीं है आपका।
हाँ। अभी तो कोई नहीं।
अच्छा, लेकिन अनुप्रिया पटेल जी के वहाँ भाजपा के साथ होने में आपका उस तरह का कोई प्रभाव नहीं है उसका? तो हाँ, उनसे भी हैं।
नहीं, अब थोड़ा प्रभावित हैं उनसे ही बात है। हाँ।
हम्म, तो अभी इसलिए आप कह रहे हैं सोच नहीं पा रहे हैं।
हाँ।
ठीक है, पिछली बार कहाँ दिए थे?
पिछली बार फूल पे दिए थे।
फूल पर दिए थे। इस बार पक्का नहीं बन पा रहा है आपका इरादा।
हाँ।
तो ये बताइए, जैसे साहब ने बोला, आप कह रहे हैं कि इस बार आप कांग्रेस पे जाएंगे, पिछली बार कहाँ दिए थे?
पिछली बार सपा में दिए थे।
पिछली बार सपा में दिए थे, ठीक है। तो आप कह रहे हैं पिछली बार फूल पे दिए थे, गांव में ज़्यादातर लोग फूल पर ही गए थे पिछली बार, उसमें कुछ बदलाव है इस बार?
हाँ। अब थोड़ा हम भी बाहर रहते हैं तो जो है अनुभव ना हाँ, आइडिया नहीं।
ज़्यादा आइडिया नहीं है। चलिए साहब से बात करते हैं। नमस्कार जी, क्या नाम हुआ जी?
नमस्कार। ज्ञान सिंह।
ज्ञान सिंह जी, आप भी किसान हैं?
हाँ जी, किसान हैं।
आवारा पशुओं की आपको भी दिक्कत रही?
दिक्कत है जी, पूरे क्षेत्र में दिक्कत है।
हम्म हम्म पूरे राज्य में दिक्कत है, क्षेत्र में नहीं।
हाँ हाँ, राज्य
हम तो पश्चिम uttar pradesh घूमते घूमते यहाँ तक आए हैं। आवारा पशुओं ने गन्ने से लेकर मूंगफली तक और गेहूं से लेकर दलहन तक सब बर्बाद किया हुआ।
सब बर्बाद किया है।
हम्म तो ये बताइए फिर आ, कैसे रहे हैं दस साल? क्या उम्मीद के हिसाब से चली है सरकार या उम्मीदों से ख़राब चली है?
उम्मीद के खिलाफ एकदम।
हम्म
जो सोच कर दस साल से हम लोग लगे रहे उसके बिल्कुल विपरीत है सरकार।
हम्म
कहे थे किसानों की आय दूनी करेंगे, कहाँ कौन सी दूनी हो गई, कौन सी दूनी हो गई है?
हम्म
दूना हुआ है तो सिर्फ सिलेंडर दूना हुआ है, सिर्फ दूना हुआ है तो सिर्फ पेट्रोल दूना हुआ है, शुद्ध दूना हुआ है तो दैनिक जीवन की और आवश्यकता की चीज़ें जो दूनी हुई हैं। किसानों की आय तो अपनी जगह पर ही है।
तो ये लोग कहते हैं कि हम किसान सम्मान निधि दे रहे हैं, ये लोग कहते हैं कि हम आ, आ, पाँच किलो मुफ्त राशन दे रहे हैं, उसका क्या? हाँ।
हाँ ठीक है, पाँच किलो राशन दे रहे हैं, वो मिल रहा है, कुछ लोगों को सम्मान निधि भी मिल रही है। हाँ, वो अपनी जगह ठीक है।
हम्म लेकिन जो आप कह रहे हैं महंगाई है या जो आवारा पशु की वजह से नुकसान है, उससे भरपाई नहीं हो पा रही।
नहीं, उससे भरपाई कहाँ कर पाएंगे?
हम्म
पाँच किलो राशन से पचास किलो की भरपाई कहाँ हो पाएगी?
हम्म हम्म
लोग बताइए, दलहन की खेती करना बंद कर दिए, गन्ना हमारे यहाँ होता था, गन्ना खेती बंद है, सिर्फ आवारा पशुओं की, जो हम लोग पालतू पशु पाले हैं उनका चारा बचाना बचा पाना मुश्किल है।
हम्म तो बताइए पिछली बार कहाँ वोट किए थे
पिछली बार BJP को वोट किए थे, अभी इस बार देखेंगे कहाँ वोट करना है।
और इस बार? अच्छा,
हाँ, अब देखने की स्थिति है ना भाई, अब तो स्थिति जो है वो जो आँख मूंद कर थी वो ख़त्म है।
हाँ, हाँ, अच्छा, मतलब आप वो जिसको क्या बोलते थे लोग, भक्ति जिसको कहते हैं, वो ख़त्म हो गई है।
हाँ हाँ, वो चीज़ ख़त्म है, अब वो सोचेंगे कहाँ करना है।
अच्छा, अभी मन नहीं बनाए हैं पूरा।
हाँ, अभी मन नहीं बनाए हैं, वो तो आएंगे तो समीक्षा करेंगे कि इस पर भी क्या किया जाए।
लेकिन क्या गांव का चलिए ये बताइए कि पिछली बार जितना आ, समझ आ रहा है गांव के ज़्यादातर वोट भाजपा में गए थे, उसमें कुछ बदलाव देख रहे हैं इस बार?
हाँ। हाँ। हाँ जी जी बदलाव दिख रहा है, वो स्थिति नहीं दिख रही है।
नहीं दिख रही।
नहीं।
अनुप्रिया पटेल जी का कितना प्रभाव होगा आप लोगों पर?
नहीं, ऐसा किसी का कोई प्रभाव नहीं है, न तो राम मंदिर का प्रभाव है, न अनुप्रिया पटेल का प्रभाव है।
नहीं। हम्म। हम्म।
मतदाता अपने मन से जो है इस बार मतदान करने के मूड में है।
हाँ, मूड में है। मतलब इस बार कोई नेशनल राष्ट्रीय ऐसा कोई मुद्दा नहीं है, स्थानीय मुद्दों पर ही लोग, मुद्दा उस तरह से नहीं है।
कोई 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 ऐसा मुद्दा नहीं, कोई कोई मुद्दा ऐसा नहीं।
जी साहब, क्या नाम हुआ आपका?
हाँ अमर चंद अमर चंद।
हाँ, अमरचंद जी, क्या कर रहे हैं?
कुछ नहीं मैं दिव्यांग हूँ जो मैं घूम रहा हूँ ऐसे।
हम्म। विकलांग पेंशन मिल रही है?
हाँ पेंसिल मिल रही है।
पेंशन मिल रही है।
हाँ।
तो बताइए कैसे रहे हैं दस साल आपके लिए?
अरे अब दस साल साहब सही है जौन चलत बा चलत बा।
हम्म।
अब अब देखा जौन बा आज तक हमारा आयुष्मान कार्ड नहीं बना।
हम्म। नहीं बना आपका अभी तक?
नहीं नहीं हाँ।
अच्छा।
बहुत दौड़े जौन बा नैनन के लगे गए आशा के लगे गए नहीं बना।
हाँ।
वो का छः आदमी या बी पी एल कार्ड दोनों हमारे पास नहीं था।
अच्छा। अच्छा, अभी तक नहीं बना।
हाँ। अब तक नहीं बना। अब बराबर भाजपा को वोट दे चलावत रहे जौन बा।
हम्म।
हाँ।
तो इस बार भी उधर ही जाएंगे, कुछ और करेंगे?
अब देखा जाएगा सर। के वहाँ पी एस एन निषाद के दिया रीता बहुगुणा जोशी के दिया।
हर बार देते है।
आ साइकिल तो भाई पहले देते ही रहे। अब साइकिल तो दे साइकिल भाई साइकिल किसके पहले हम साइकिल भाई क्षेत्रीय नेता हमारे तीर देते रहे।
साइकिल को देते थे पहले, ठीक है, और फिर बीच में भाजपा को दिए थे बहुगुणा जी को।
हाँ भाई हाँ।
तो इस बार क्या सोच रहे हैं,
अब इस बार वहीं देखे कौन नेता मिलन ना है।
फिर से कमल खुलेगा या वापस अब साइकिल की सवारी करेंगे?
अरे अब साइकिल हो या कमल अब ऐसे आदमी
अच्छा, इस बार तो पंजा है इधर। हाँ पंजा, हाँ पंजा है, ठीक है।
हाँ बदल गया है सब।
नहीं चलिए, ये बहुत बहुत महत्वपूर्ण बातें हैं जो अभी चाचा ने थोड़ी देर पहले कही थी यहाँ पर जो थे कि मुद्दे मंदिर मस्जिद नहीं होने चाहिए, मुद्दे खेती किसानी होने चाहिए, रोजगार के मुद्दे होने चाहिए, जो विकलांग हैं उनके जो सामने सवाल हैं वो सारे मुद्दे दरअसल चुनाव के होने चाहिए। जी साहब, आपका नाम क्या हुआ?
अखिलेश सिंह।
अखिलेश सिंह। लीजिए, अखिलेश बहुत महत्वपूर्ण नाम है आपके राज्य में। तो ये बताइए अखिलेश सिंह जी, ये बताइए मुझे कि ये जो आप चुनाव आने वाला है, पहले मुझे बताइए आपके यहाँ गांव से कितना सरकारी रोजगार बच्चों को मिला है पिछले पाँच दस सालों में?
जी। दस सालों में तो कोई नहीं मिला, एक दो की बात अलग है, नहीं दस सालों में कोई रोज़गार नहीं मिला किसी को।
अच्छा,
सभी युवा पीढ़ी बेरोज़गार हो गए हैं, टहल रहे हैं, घूम रहे हैं, किसानी भी नहीं कर सकते, छोटे मोटे किसान हैं यहाँ।
हाँ, तो उस पर निर्भर नहीं रह सकते हैं, ज़मीनें कम हैं यहाँ लोगों।
तो जी। जी जी जी।
नहीं तो फिर ये तो मोदी जी कहे थे कि हम दो करोड़ नौकरियां देंगे साल की,
ऐसा कुछ नहीं, सिर्फ बोले थे किए कुछ नहीं।
कि ये कुछ नहीं।
जी, कुछ नहीं किया।
अच्छा, तो ये बताइए फिर 300 आप जो कह रहे हैं कि ये जो नौकरियां नहीं मिल रही है, आप पिछली बार कहाँ गए थे अखिलेश जी? चुनाव में कहाँ गए थे?
हम लोग कहीं गए नहीं थे।
नहीं, वोट कहाँ डाले थे?
अब ये तो भाजपा पे हम लोग दिए थे पिछली बार, बहुत विश्वास और भरोसे के साथ कि विकास होगा, विकास होगा।
दिए थे,
विकास के नाम पर उन्होंने कुछ नहीं किया, कुछ नहीं किया।
नहीं किया। तो मोदी जी तो कह रहे हैं कि ये कांग्रेस आएगी तो आपके मंगलसूत्र मुसलमान को चले जाएंगे, औरतों के, और ज़मीनें मुसलमानों को चले जाएगी, आरक्षण मुसलमानों को दे देंगे।
ये चुनावी मुद्दा है सर, ऐसा कुछ नहीं है।
आपको विश्वास नहीं है इस बात पर?
जी नहीं, बिल्कुल नहीं।
तो ये
बात उन्होंने भी बहुत बड़ी बड़ी कही थी कि रोज़गार देंगे, विकास होगा, महंगाई कम करेंगे।
हम्म
कहाँ दिखा महंगाई कम हुई? दो गुना हो गई, तीन गुना हो गई, हर चीज़ें महंगी हो गई।
हम्म इस बार क्या सोच रहे हैं अखिलेश जी वोट के लिए?
सरकार बदलाव होगी और क्या। इस बार हम लोग सब सोच रहे हैं कि बदलाव होगा और करेंगे भी बदलाव।
अच्छा, ये बताइए पिछली बार इस गांव में कितने लोग गए होंगे भाजपा के साथ?
जी। लगभग तो सभी लोग थे।
इस बार?
इस बार उम्मीद कम है, बहुत कम है।
जी साहब, आपका नाम साहब?
सुरेंद्र सिंह।
सुरेंद्र सिंह जी, आपकी भी राय कुछ ऐसी है, कुछ अलग है?
नहीं नहीं हमारा तो BJP में ठीक है जो है चल रहा था सही है।
हाँ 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 हाँ,
किसानों के लिए किसानों के लिए सही किया। गुजरात में हम मोदी जी के यहाँ काफ़ी दिन काम किए।
आप गुजरात में रहे हैं?
हाँ काफ़ी दिन लेकिन छोटा मोटा खेती है इधर।
अच्छा। हाँ।
पीएम किसान भी हमको मिल रहा है जो तीन दो तीन किस्त बाकी है वो तो मान लो आता जाता रहता है मिलेगा।
हम्म हम्म
उनसे कोई हमको वो नहीं है BJP में शुरू से थे अभी है भी ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म नहीं तो फिर ये बताइए, आपकी यहाँ खेती है तो आवारा पशुओं का कितना दिक्कत है?
वो तो पशुओं का दिक्कत है ही है चालीस पैंतालीस परसेंट तो है ही है।
तो ये जो किस तो किसान सम्मान निधि जो मिलती है, जिसका पाँच सौ रुपये महीना बैठ जाता है, उससे पशुओं का जो नुकसान करते हैं उससे उसकी भरपाई हो जाती है?
हाँ हाँ। हाँ हाँ। नहीं हो पाएगा ना कहाँ से हो पाएगा?
हाँ, तो आप कैसे कह रहे हैं खेती में सब बढ़िया चल रहा है फिर?
जब आधी आ, आधी फ़सल अगर मार देंगे वो तो कहाँ से और तो जो है ठीक ही है खेती का ही नष्ट हो रहा है।
हाँ हाँ हाँ, तो और क्या बढ़िया है?
और बढ़िया क्या है जो मिल रहा है उससे थोड़ा हो जाता है खाद पानी का हो ही जाता है।
तो आपको लग रहा है कि मतलब चल रहा है मामला बढ़िया।
चल रहा है।
नमस्कार। नमस्कार जी, क्या नाम हुआ साहब आपका?
नमस्कार, विमल सिंह मेरा नाम है।
विमल जी क्या करते हैं?
मैं इस बार कांग्रेस को वोट दूंगा।
इस बार कांग्रेस को देंगे, पिछली बार कहाँ गए थे?
पिछली बार मैं भाजपा गया था।
क्यों इतनी ऐसी ऐसा क्यों पलट रहे हैं?
वो कोई काम नहीं किए, कोई रोज़गार नहीं मिला, हम लोगों को वेतन नहीं मिलता टाइम से।
हम्म हम्म क्या काम करते हैं?
मैं आउटसोर्स में कर्मचारी हूँ।
अच्छा, आप कर्मचारी आउटसोर्सिंग में, तो क्या आप वेतन भी नहीं मिल रहा है समय से?
नहीं, वेतन समय नहीं मिलता।
क्या स्थितियां लग रही हैं? मतलब ये आपको लग रहा है आपके गांव की बात है या पूरे पटेल समाज में इस तरह का बदलाव है इस बार इस सीट से?
इस बार बदलाव होगा।
पूरा पटेल समाज ही आपको लगता है सोच रहे हैं?
हाँ, पूर पूरा पूरा।
नहीं, क्योंकि मैं इसलिए पूछ रहा हूँ, आउटसोर्सिंग में नौकरी करते हैं तो आपको तो बहुत लोगों से मुलाकात भी बाहर होती होगी, तो क्या देख रहे हैं आप पूरे?
चार छः महीने में वेतन आता है।
हम्म
बच्चों को कैसे फीस दें हम लोग, क्या करें, परेशान ही परेशान।
हम्म दिक्कत है। ठीक है जी, आपका नाम क्या करते हैं धर्मेंद्र जी?
धर्मेंद्र कुमार सिंह। बैठे हैं, क्या करें, बेरोज़गार।
बेरोजगार क्यों हैं?
अब क्या करें जब नौकरी ही नहीं निकल रही है।
दो दो करोड़ की तो वायदे होते किसी।
अरे वो सब सिर्फ़ कहत हैं करते नहीं।
करते नहीं। तो भव्य राम मंदिर जो अयोध्या में बन गया उससे रोजगार नहीं मिल रहा।
अरे वहाँ रोज़गार कहाँ मिले? वो मंदिर है सिर्फ़ जाओ पूजा करने और क्या वहाँ क्या होगा।
अच्छा।
मान लो सौ दो सौ वहीं होंगे वहीं लग गए होंगे बस हो गया और कितना रोज़गार।
हाँ। हाँ। तो बताइए कहाँ क्या कर रहे हैं चुनाव में इस बार?
अब सब बदलाव ही चाहत हैं तो सब बदलाव ही।
बदलाव चल रहा है। पिछली बार कहाँ गए थे?
भाजपा ही भाजपा।
अच्छा, तो इस बार नहीं लग रहा दस साल काम हुआ है।
अरे उस समय तो कहे थे कि हाँ सही होगा काम सब।
क्या नाम हुआ?
पी के सिंह पप्पू सिंह।
पप्पू सिंह जी क्या करते हैं?
अभी तो कुछ नहीं बेरोज़गार हैं।
कितना पढ़े हैं?
ग्रेजुएशन आईटीआई।
ग्रेजुएशन आईटीआई हो गया आपका, तो रोज़गार क्यों नहीं मिल रहा है? आसपास तो इंडस्ट्रियल एरिया है इधर।
वो सब सेटिंग होती है सेटिंग से होती है।
अच्छा, आपको अच्छा चलिए, तो नौकरी नहीं मिल रही आप मतलब वैसे आपको क्या लग रहा है सरकार के कैसे काम रहे हैं दस साल?
जिसकी सेटिंग नहीं है उसका नहीं होता। नहीं यहाँ इंडस्ट्रियल एरिया बहुत है कंपनियाँ बहुत हैं लेकिन सब बंद हैं।
हाँ, तभी तो हम पूछ रहे हैं। हाँ
वहीं सब बंद हैं उसको चालू कराएँ तो भी कोई काम नहीं होता बोल के चले जाते हैं हाँ चालू करा लेंगे यहाँ पर हैं रिमेंड में।
हाँ, तो सब बंद हुआ पड़ा है।
सब बंद पड़े हैं दस परसेंट चालू है बस और यहाँ कम से कम दो सौ कंपनियाँ होंगी।
और ये एक्चुअली इलाहाबाद के आसपास यहाँ पूरे इस बेल्ट में एक समय पर मैन्युफैक्चरिंग से बहुत नौकरियाँ आती थी यहाँ के नौजवानों को, लेकिन अब यहाँ इंडस्ट्रियल क्लोजर हुआ है, बहुत दिक्कतें हो रही हैं। तो ये बताइए फिर अभी क्या सोच रहे हैं चुनाव में?
चुनाव में तो परिवर्तन चाहते हैं।
परिवर्तन चाहते हैं? पिछली बार कहाँ वोट किए थे?
BJP.
इस बार?
अगले बार भी BJP किए थे।
अच्छा, चौदह में भी। इस बार क्या सोच रहे हैं?
अब इस बार बदलाव चाहते हैं।
चलिए, हम हमारा ये हम अपने चुनावी सफ़र में जैसे मैंने आपको बताया हम घूमते घूमते आ गए हैं अब यहाँ पूर्वांचल में, इलाहाबाद लोकसभा में, और यहाँ जैसे पटेल समाज का यहाँ पर काफ़ी एक संख्या में इनका वोट है, पटेल समाज का लगभग ढाई लाख के करीब वोट है, काफ़ी प्रभाव करता है। अभी जो हमारी बात हुई है तो यही लग रहा है कि पिछली बार की तरफ एक तरफा मामला तो बिल्कुल भी नहीं है, काफ़ी लोग टूटे हैं इस बार भाजपा से, कुछ लोग अभी भी साथ हैं, लेकिन ज़्यादातर जिन लोगों से बात हुई है तो वो परिवर्तन की ही बात कर रहे हैं। खैर क्या होगा, किस तरफ वोट पड़ेंगे, अभी यहाँ पर चुनाव होने में थोड़ा समय भी है, चार जून तक ही पता चलेगा सही मायने में डब्बे जब खुलेंगे। लेकिन अभी जो अब तक प्रभाव लग रहा है, दिख रहा है, उसमें यही लग रहा है कि शायद इस बार प्रभाव लोगों का रुझान जो है वो भाजपा से काफ़ी हद तक हट चुका है। जुड़े रहे CCA के साथ। धन्यवाद।